हेलो दोस्तों, आपका improve learning with Aditya channel में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज है 26 july 2020 और 26 जुलाई से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन हैं वो मैं आप लोग के सामने लेके आया हूं। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं इस चैनल पे GS से रिलेटेड और भी दूसरी वीडियोस अपलोड करता हूं। साथ ही साथ मैं डेली शाम को टेट सीटेट के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस की सीरीज लेके आता हूं। तो अगर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको आपके आगामी एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा सहायता मिल सकती है। चलिए हम आज के पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है कि इंडियन नेवी का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो दोस्तों इंडियन नेवी का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र अभी केरल राज्य में स्थापित किया जा रहा है। अब दोस्तों इसे केरल में स्थापित किया जा रहा है तो चलिए केरल के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं। दोस्तों केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन, राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान और 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार जो साक्षरता दर थी उस समय 93.91% थी और ये भारत का सबसे साक्षर राज्य है। उसके बाद मिजोरम का नंबर आता है जो कि 91.33% है। दोस्तों शांत घाटी और पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य भी केरला में ही है। चलिए अब इंडियन नेवी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों इंडियन नेवी की स्थापना हुई थी 1612 ईस्वी में। इसमें कुल सैनिक है सत्रह सड़सठ हजार दो सौ अट्ठाईस। आदर्श वाक्य इसका सम नो वरुणा और युद्ध में इनका मार्च वाक्य है जय भारती। दोस्तों हर साल नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। इस समय हमारे नौसेना प्रमुख हैं एडमिरल करमबीर सिंह। हमारा अगला क्वेश्चन है कि द पैंडेमिक सेंचुरी पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों द पैंडेमिक सेंचुरी पुस्तक के लेखक हैं मार्क होनिग्सबाम। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी स्वास्थ्य मंत्रालय का नया स्वास्थ्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं यही है राजेश भूषण और इन्हें ही अभी स्वास्थ्य मंत्रालय का नया स्वास्थ्य सचिव नियुक्त किया गया है। हमारे प्रेजेंट टाइम में जो स्वास्थ्य मंत्री हैं वो हैं हर्षवर्धन सिंह। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी three D printed aircraft engine का सफल परीक्षण किस देश द्वारा किया गया है? दोस्तों आपको जो पिक्चर में दिखाई दे रहा है यही है three D printed aircraft engine और इसका भी सफल परीक्षण किया है रूस ने। अब इसका सफल परीक्षण रूस ने किया है तो चलिए रूस के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
हम रूस के बारे में देख लेते हैं दोस्तों। रूस की कैपिटल है मास्को, राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। और आपको मैंने अभी डेली बताता हूं कि इन्होंने संविधान में, कानून में संशोधन करके अब राष्ट्रपति पद पर ये 2036 तक रहेंगे। प्रधानमंत्री की बात करें तो है मिखाइल मिशुस्टीन। रूस की संसद का नाम है ड्यूमा, जो कि एग्जाम में कभी कोई पूछ लेता है, और करेंसी है वहाँ की रूबल। हमारा अगला क्वेश्चन है कि कारगिल विजय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो दोस्तों कारगिल विजय दिवस हर साल 26 जुलाई को मनाया जाता है। दोस्तों इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूँ, ये कारगिल विजय दिवस आखिर मनाया क्यों जाता है। तो दोस्तों कारगिल विजय दिवस भारत के सभी देशवासियों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस है, क्योंकि इसी दिन कारगिल युद्ध, जो कि लगभग 60 दिनों तक लड़ा गया था, 26 जुलाई को उसका अंत हुआ। इसमें भारत ने पाकिस्तान की सेना को धूल चटा दिया, हरा दिया। और भारत पाकिस्तान के बीच ये जो कारगिल युद्ध हुआ था ये 1999 में लड़ा गया था। उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी। दोस्तों यह युद्ध, यह दिवस युद्ध में शहीद हुए भारतीय जवानों की सम्मान हेतु मनाया जाता है। दोस्तों इस घटना के प्रारंभ की बात करें तो जब भारत पाकिस्तान के बीच 1999 में लाहौर में घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर हुए, जिसमें कश्मीर के मुद्दे को शांतिपूर्ण ढंग से समझाना था। दोस्तों भारत पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध है उसका ज़्यादातर, या बोलिए कि युद्ध जो है कश्मीर के लिए होता ही है। तो दोस्तों एक शांतिपूर्ण ढंग से निपटाने के लिए लाहौर में घोषणा पत्र पर दोनों तरफ से हस्ताक्षर हुए थे। लेकिन जो पाकिस्तान है वो पीठ पीछे अपने सैनिकों और अर्धसैनिक बलों को छिपाकर एलओसी के पार भेजने लगा। उसने इस घुसपैठ का नाम रखा था भद्र, ऑपरेशन भद्र। दोस्तों पाकिस्तान की इसी घुसपैठ को रोकने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन विजय, ये याद रखिएगा, पूछता है ऑपरेशन विजय के बारे में, तो दोस्तों ऑपरेशन विजय नाम से भारत सरकार ने 2 लाख सैनिकों को उस घुसपैठ को रोकने के लिए भेजा, जिसमें से लगभग 550 सैनिकों ने अपने जीवन की बलि दे दी और लगभग 1400 के करीब घायल हुए थे। दोस्तों इन्हीं शहीदों को नमन करने के लिए हर साल 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किस राज्य ने कोविड 19 के नियमों के उल्लंघन पर 2 साल की सजा और 1 लाख जुर्माना लगाने की घोषणा की है? तो दोस्तों अभी झारखंड राज्य ने जो कोविड 19 के जो मापदंड हैं, जो नियम बनाए गए हैं, उनके उल्लंघन करने पर 2 साल की सजा के साथ साथ 1 लाख रुपए जुर्माना लगाने की भी घोषणा कर दी है।
अब ये घोषणा की है झारखंड के गवर्नमेंट ने, तो चलिए झारखंड के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं। दोस्तों झारखंड की कैपिटल है रांची, मुख्यमंत्री है हेमंत सोरेन, राज्यपाल है द्रौपदी मुर्मू। स्थापना हुई थी 15 नवंबर सन 2000 को और साक्षरता दर है 67.63%। दोस्तों यह जो है पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा के साथ अपनी सीमाएं बनाता है। साथ ही साथ यहाँ की जो प्रमुख नदियां हैं वो हैं स्वर्णरेखा, सोन, दामोदर, बराकर और ब्राह्मणी। दोस्तों झारखंड में बहुत अधिक मात्रा में जो खनिज भंडार है पाए जाते हैं, इसी वजह से इसे भारत का रूर भी कहते हैं। दोस्तों यहाँ की प्रमुख जनजातियों की बात करें तो उसमें है बैगा, असुर, बंजारा, खारवार, किशन, वेडिया आदि। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अभी डीबीएस बैंक लिमिटेड ने अपने आकलन के आधार पर एक रिपोर्ट जारी किया, जिसके आधार पर भारत की जीडीपी के कितने प्रतिशत से घटने का अनुमान लगाया गया है। तो दोस्तों अभी भारत की जीडीपी के 6% से घटने का अनुमान लगाया गया है। अब यह अनुमान लगाया है डीबीएस बैंक लिमिटेड ने, तो चलिए उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों डीबीएस बैंक का पूरा नाम है डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर। यह सिंगापुर का एक प्रमुख बैंक है जिसकी स्थापना 1968 में हुई थी। दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठानवे में यह एसबी बैंक के राइट्स खरीदने के साथ-साथ साउथ ईस्ट एशिया का प्रमुख बैंक बन गया। दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है मरीना बीच सिंगापुर और इसके प्रमुख हैं पीटर सी और इसकी सीईओ हैं पीयूष गुप्ता। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में आईओबी अर्थात इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी और सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो दोस्तों अभी इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी और सीईओ ये जो पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं यह कर्णम शेखर, और इन्हें ही अभी आईओबी का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। चलिए हम आईओबी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी 10 फरवरी 1937 को और इसके संस्थापक थे Shri M C T M Chidambaram Chettiar. हमारा अगला क्वेश्चन है कि प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन अभी किस राज्य में किया गया है? तो दोस्तों प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन अभी मणिपुर राज्य में किया गया है। अब इसका उद्घाटन मणिपुर में किया गया है, तो चलिए मणिपुर के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं। दोस्तों मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल, मुख्यमंत्री हैं एन वीरेंद्र सिंह, राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला। विधानसभा में कुल सीटें हैं 60, राज्यसभा में कुल सीट है 1, लोकसभा में कुल सीटें हैं 2, जनसंख्या घनत्व है यहाँ का एक सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और यहाँ में कुल जिले हैं 9। इतना आप लोग इस क्वेश्चन से याद रखिएगा।
हमारा अगला क्वेश्चन है कि विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, विश्व मस्तिष्क दिवस हर साल 22 जुलाई को मनाया जाता है। दोस्तों, मस्तिष्क के स्वास्थ्य के प्रति जन जागरूकता फैलाने के लिए हर साल वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ न्यूरोलॉजी यानी डब्ल्यू एफ एन द्वारा 22 जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, इसे मनाने की शुरुआत हुई थी 2014 में और इस बार की थीम की बात करें तो है पार्किंसंस रोग के लिए एक साथ कदम, अर्थात move together to end Parkinson disease. हमारा अगला क्वेश्चन है कि किस फिल्म अभिनेता ने पूरे भारत में नौकरी की तलाश में लगे प्रवासियों की मदद के लिए एक एप्लीकेशन प्रवासी रोजगार नाम से लॉन्च किया है? तो दोस्तों, अभी सोनू सूद ने इस प्रवासी रोजगार नाम से एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। दोस्तों, इससे क्या होगा कि जो युवा नौकरी की तलाश में इधर-उधर भटक रहे हैं, इस एप्लीकेशन के थ्रू रजिस्ट्रेशन करके वो अपने करीब नौकरी की तलाश कर सकते हैं। आसपास के जो भी फर्म्स हैं या कंपनीज हैं उनमें वो एप्लीकेशन दे करके नौकरी के लिए वहाँ पर जा सकते हैं। अब दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारत ने किस साल तक अपनी बिजली उत्पादन क्षमता का 60% नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत से प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो दोस्तों, भारत ने 2030 तक अपनी जो बिजली उत्पादन क्षमता है उसका 60% नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत से प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। अच्छा, अब आपको बता दूं ये नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत क्या होते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ऊर्जा के स्रोत जो बिना समाप्त हुए इस्तेमाल किए जा सकते हैं और इनसे प्रदूषण भी ना के बराबर होता है, उन्हें नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत या गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत या अक्षय ऊर्जा के स्रोत कहते हैं। दोस्तों, इसका ठीक उलट बात करें तो ऐसे ऊर्जा के स्रोत जिन्हें हम इस समय यूज तो कर रहे हैं लेकिन भविष्य में वो एक ना एक दिन खत्म हो जाएंगे, ऐसे ऊर्जा के स्रोत को हम अनवीकरणीय अर्थात परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कहते हैं। उसमें आपका कोयला, पेट्रोलियम, डीजल, ये सारी चीज़ें आती हैं। लेकिन अगर हम गैर परंपरागत स्रोत की बात करें तो उसमें सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा, पवन ऊर्जा, हाइड्रोजन एवं भूतापीय ऊर्जा आती है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का नया उपाध्यक्ष किसे चुना गया है? दोस्तों, अभी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का नया उपाध्यक्ष चुना गया है अनीता डिफ्रेंड्स को।
चलिए हम ओलंपिक समिति के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं दोस्तों। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना हुई थी 23 जून अठारह सौ चौरानवे को। दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है लुसाने स्विट्जरलैंड में। सदस्य देशों की संख्या की बात करें तो 205। अध्यक्ष हैं इसके थॉमस बाच और मानद अध्यक्ष हैं जैक्स रोगे। हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारतीय सेना में महिला अधिकारियों को कितनी शाखाओं में अस्थायी कमीशन दिया गया है? तो दोस्तों भारतीय सेना में महिला अधिकारियों को 10 शाखाओं में अभी अस्थायी कमीशन दिया गया है। चलिए हम भारतीय सेना के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों इंडियन आर्मी की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को। इसमें कुल सैनिक हैं एक्टिव बारह लाख दो सौ पचपन और रिजर्व हैं नौ लाख नब्बे हजार नौ सौ साठ। कुल विमान की बात करें तो 136 हैं। इसके आदर्श वाक्य की बात करें तो सर्विस बिफोर सेल्फ, यानी खुद से पहले देश सेवा। सेना प्रमुख हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवाने। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी डीआरडीओ द्वारा कोविड 19 परीक्षण सुविधा की स्थापना किस केंद्र शासित राज्य में की गई है? तो दोस्तों अभी जम्मू और कश्मीर में डीआरडीओ द्वारा कोविड 19 परीक्षण सुविधा के केंद्र की स्थापना की गई है। अब ये स्थापना की गई है जम्मू और कश्मीर में। तो चलिए जम्मू कश्मीर के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों जम्मू कश्मीर की कैपिटल है श्रीनगर। गठन इसका हुआ 31 अक्टूबर 2019 को। उसके पहले ये एक राज्य था, लेकिन उस दिन इसे दो अलग-अलग केंद्र शासित राज्यों में बांट दिया गया, एक जम्मू और कश्मीर और दूसरा लद्दाख। यहाँ के उपराज्यपाल हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। विधान परिषद में कुल सीटें हैं 36, विधानसभा में कुल सीटें हैं 89 और राज्यसभा में कुल सीटें हैं 4, लोकसभा में कुल सीटें हैं 5। अब बात करते हैं हमें डीआरडीओ की। दोस्तों डीआरडीओ का पूरा नाम है defence research and development organisation. इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन को। इसका मुख्यालय है डीआरडीओ भवन नई दिल्ली। इसके प्रमुख हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। वर्तमान में इसकी कुल इक्यावन लेबोरेटरीज हैं जो इलेक्ट्रॉनिक तथा रक्षा उपकरण बनाती हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा तथा अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे कोई भी वीडियो अगर मैं इस चैनल पे अपलोड करता हूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाया करेगी। धन्यवाद।